बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asslam o alaikum dosto, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही फ्लफी और बहुत ही फोमी cappuccino coffee की रेसिपी लेके आया हूं, वो भी बगैर beater के। मैं आपको बताऊंगा कि घर पे आपसे ये coffee fluffy क्यों नहीं हो पाती, कौन सी गलतियां हैं जो आप करते हैं और कौन से स्पेशल टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जो आपको नहीं बताए जाते। इंशाल्लाह ऐसी डिटेल के साथ एक एक चीज़ आज आपको बताऊंगा कि रेस्टोरेंट्स वालों की ऐसी की तैसी, उनसे ज़्यादा मज़ेदार, ज़्यादा फ्लफ़ी और ज़्यादा टेस्टी coffee आप घर पे बना सकेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली और अहम बात, इसके लिए मैंने बहुत से एक्सपेरिमेंट्स किए हैं, लेकिन फाइनली आपको एक मग चाहिए जिसके अंदर आप चम्मच बहुत आसानी से घुमा सकें और coffee जो है वो फ्लफ़ी हो सके। तो मग इसके लिए बेस्ट है। यहाँ पे आपने क्वांटिटी पे ध्यान रखना है, दो टेबलस्पून जो भी खाने का चम्मच आप लेते हैं वो ले लें coffee के, और तीन चम्मच आपने चीनी के ऐड करने हैं। अब यहाँ पे जो सबसे अहम बात है वो है पानी की। सिर्फ एक चम्मच आपने गर्म पानी का लेना है, नीम गर्म पानी का, और आपने इसकी मिक्सिंग शुरू कर देनी है। अगर यहाँ पे आपने ज़्यादा पानी ऐड किया तो आपकी coffee कभी भी फ्लफ़ी नहीं होगी, ये काली ही रहेगी, ठीक है, लाइट नहीं होगी। जैसे ही हम इसको बीट करते जाएंगे आप देखेंगे इसका कलर लाइट होता जाएगा, ठीक है। मज़ीद जब ये लाइट हो जाएगी, ये देखें, ये कह लें कि एक खाकी सा स्किन सा कलर आ चुका है हमारे पास। जब ये कलर आ जाएगा तब एक चम्मच नीम गर्म पानी का हम फिर ऐड करेंगे। काली coffee के अंदर आपने दोबारा से नमक, ये पानी ऐड नहीं करना, ठीक है। जब कलर चेंज हो जाएगा तब आपने ये ऐड करना है। फिर आपने हाथ चलाते जाना है। इसमें देखें आपकी कैपेसिटी भी है, आपको दो मिनट लगे, चार मिनट लगे, मैं तो ये दो तीन मिनट में बना लेता हूँ। अब आपकी हाथों की ताकत पे है। जब ये मज़ीद फ्लफ़ी हो जाए फिर तीसरा चम्मच आपने इसमें पानी का ऐड करना है और इसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं जाएगा, ठीक है। अब आपने फिर इसको बीट करते जाना है और ये देखिए मग की वजह से हम कितना इजीली इसको बीट कर देते हैं। जब इसका दाना ख़त्म हो जाएगा चीनी का, तब इसके अंदर एक लेस ही बन जाएगी, ये फूल जाएगी, इसका कलर बहुत लाइट हो जाएगा। ये देखिए मैं आपको प्लेट में निकाल के दिखाता हूँ कि ये क्या चीज़ बन चुकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये देखें, अगर आप ये चीज़ बना लें तो आप कामयाब है। यहाँ पे आपने पानी की गलती नहीं करनी, यहाँ पे आपने बाकी चीज़ों की क्वांटिटी की गलती नहीं करनी। अब दूध की भी स्पेशल यहाँ पे स्टोरी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब हम coffee बनाते हैं ना, cappuccino fluffy coffee जो होती है, तो उसके लिए आपने खूबसूरत से सॉस पैन में पानी डाल देना है और कभी भी दूध का कंगाल ऐड करते हुए शर्माया ना करें। आपने क्या करना है, दूध को अच्छी तरह से फेंटना है, ठीक है, जिस तरह से पठान लोग चाय बनाते हैं, दूध को आपने फेंटना है। क्यों फेंटना है, वजह वजह ये है कि आपने दूध को फ्लफ़ी करना है, इसके अंदर भी आपने एयर को ऐड करना है, इससे ये बहुत ही लाइट वेट हो जाएगा, फूला फूला हो जाएगा और आपकी झागदार coffee बनेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही खूबसूरत सा आपने एक मग लेना है जिसके ऊपर लिखा हो ijaz Ansari food secrets। इसमें एक चम्मच हम ऐड करते हैं इस फ्लफ़ी सी coffee का और धार के साथ इस तरह से आपने इसके अंदर मिल्क ऐड करना है ताकि झाग बने। खूबसूरती के ऊपर पूरा ध्यान दिया जाएगा। अगर आपको एक्स्ट्रा coffee पसंद है, ज़्यादा आप तेज़ पसंद करते हैं तो मिक्सिंग के बाद आप इसके अंदर मज़ीद भी coffee ऊपर ऐड कर सकते हैं खूबसूरती के लिए। एंड पे भी कुछ स्पेशल करेंगे। ये देखें, ये तरीका है, इसको आप ऊपर तक भर दें जैसे भी। ये देखें आप, अब हम क्या करेंगे, मज़ीद खूबसूरती के लिए, मज़ीद आर्ट के लिए, मज़ीद यहाँ पे नफासत के लिए इसके ऊपर हम कोको पाउडर या जो coffee है उसको भी आप इसके ऊपर इस तरह से खूबसूरती के लगा सकते हैं। और उसके बाद आपने कहना है माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जो दी उसने हमारे हाथों में, हमारे खाने में। अगर आपको लगता है मैंने कुछ भी अच्छा सिखाया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, प्यारा सा खूबसूरत सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।